Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. Friends, आज के सेशन में हम करने वाले हैं भारतीय संविधान की एक और टॉपिक के बारे में। तो अभी तक भारतीय संविधान के बारे में कई क्लास आपकी हो चुकी हैं, लगभग चार क्लास हो चुकी हैं, ये पांचवी क्लास है। और इस क्लास में हम भारतीय संविधान के संविधान में जो तीन सौ पचानवे थ्री नाइन्टी फाइव आर्टिकल्स हैं, बाईस चैप्टर हैं और बारह शेड्यूल हैं, उनमें से आज हम मौलिक अधिकार को पढ़ने वाले हैं। मौलिक अधिकार की बात की जाए तो मौलिक अधिकार Fundamental Rights अमेरिका के संविधान से लिए गए थे और जो मौलिक अधिकार हैं भाग चार के अंतर्गत देखने को ये मिलते हैं। ठीक, तो यहाँ पर सॉरी भाग तीन के अंतर्गत ये देखने को मिलते हैं। तो मौलिक अधिकारों की बात करें तो मौलिक अधिकारों की जो बात की जाती है वो आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक की जाती है। अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक मौलिक अधिकार यानी कि Fundamental Rights की बात की जाती है। अब यहाँ से क्वेश्चन कोई भी वनडे एग्ज़ाम हो, चाहे आपका एसएससी का एग्ज़ाम हो, रेलवे का एग्ज़ाम हो, टीचिंग का एग्ज़ाम हो, जैसे प्राइमरी, जूनियर, कहीं कोई भी वैकेंसी आती है, वनडे एग्ज़ाम कोई भी हो, यूपी पुलिस हो, कोई भी पुलिस हो, स्टेट पुलिस, स्टेट एग्ज़ाम जितने भी हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण क्लास रहेगी। तो याद करने का आसान तरीका भी आपको चीज़ों को समय समय पर बताया जाएगा और एग्जाम्पल और डायग्राम के तहत भी आपको सिखाया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और समझते हैं मौलिक अधिकार यानी कि Fundamental Rights को। तो Fundamental Rights की अगर बात की जाए तो इसे कहाँ से लिया गया है? इसे संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भाग तीन के अंतर्गत इनकी बात की जाती है, अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक इनकी बात की जाती है। तो भारतीय संविधान में जो तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, 395, उसमें अनुच्छेद 13 से लेकर अनुच्छेद 35 तक मौलिक अधिकार यानी कि Fundamental Rights दे रखे हैं, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं, जिनकी बात भाग तीन में की गई है। भारतीय संविधान का इसको मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? प्रश्न आएगा, भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा। संपत्ति के अधिकार की अगर बात करते हैं तो ये मौलिक अधिकार अब नहीं रहा है, ये अब कानूनी अधिकार बन चुका है। तो आपको बताएंगे संपत्ति अधिकार के बारे में भी। तो चवालीसवां संवैधानिक संशोधन 1978 इस उन्नीस सौ अठहत्तर में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर अनुच्छेद 300 ए में के अंतर्गत कानूनी अधिकार कर दिया गया। दरअसल ऐसा क्यों किया गया, उसके पीछे रीजन था। देखिए, Fundamental Rights जो होते हैं, मौलिक अधिकारों का अगर हनन होता है तो कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है और अपनी याचिका दा, दाखिल कर सकता है। यदि उसके अधिकारों का हनन हो रहा है तो सुप्रीम कोर्ट उसको कहीं ना कहीं वरीयता जरूर ही देगा। अगर सुप्रीम कोर्ट वरीयता देता है तो सरकार को कामों को करने में विपत्ति का सामना करना पड़ सकता था उस समय। अब बात करें क्या विपत्ति का सामना करना पड़ता था। मान लीजिए ये आपकी दिल्ली है और ये आपका दिल्ली से ये मध्य प्रदेश है। अगर सरकार को दिल्ली से मध्य प्रदेश के बीच में सड़क बनानी है तो ये जो ज़मीन होती थी, ज़मीन को लोग देते ही नहीं थे, क्योंकि ज़मीन को मौलिक अधिकार की श्रेणी में रखा गया था। ज़मीन को किसमें रखा गया था? मौलिक अधिकार की श्रेणी में। अब सरकार किसानों से क्या मांगती थी? यहाँ पर ज़मीन मांगती थी, तो किसान ज़मीन देते ही नहीं थे, वो बोलते ये हमारा Fundamental Rights है। तो सरकार को कई विपत्तियों का सामना करना पड़ रहा था, जहाँ पर गवर्नमेंट क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर के कामों को नहीं कर पा रही थी। इसी को देखते हुए मौजूदा प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने चवालीसवां संवैधानिक संशोधन किया और इसके तहत अब संपत्ति के अधिकार को, जो कि मौलिक अधिकार की श्रेणी में रखा गया था, संपत्ति के अधिकार को अब कानूनी अधिकार की श्रेणी में रख दिया। अब जो संपत्ति का अधिकार था उसको कहाँ रख दिया? कानूनी अधिकार की श्रेणी में रख दिया। और ये पहले कहाँ था? 21 ए के अंतर्गत ये था यहाँ पर, लेकिन इसको यहाँ से हटाया और अनुच्छेद 300 ए में पहुँचा दिया। अब इसको थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बताऊंगा अभी मौलिक अधिकारों के बारे में। क्लियर है? तो ये बात समझ में आ गई होगी। तो संपत्ति का अधिकार अब क्या है? सिर्फ कानूनी अधिकार है, ये मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है। किस संविधान संशोधन के तहत? चवालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत 1978 में अनुच्छेद 300 ए के अंतर्गत इसे कानूनी अधिकार का दायरा दे दिया गया है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं मौलिक अधिकार, Fundamental Rights की अगर हम बात करें तो Fundamental Rights क्या है, आप ऐसे याद कर, आ, कर सकते हो। आ, जो Fundamental Rights में है कि कुल मिलाकर छह प्रकार के अधिकारों की बात की गई है। Fundamental Rights में जब मूल संविधान था तो इसमें सात मौलिक कर्तव्य थे, अधिकारों की बात थी यहाँ पर, लेकिन अब आपको छह देखने को मिलेंगे ये। अब बात करते हैं मौलिक अधिकारों की, यहाँ पर देखते हैं तो सबसे पहली है इक्वलिटी। ई का मतलब होता है इक्वलिटी, इक्वलिटी का मतलब हो गया आपका समता या समानता का अधिकार। अनुच्छेद 14 से लेकर 18 के बीच में समानता का अधिकार की बात की गई है, जहां कर उपाधियों के अंत की बात की गई है, छुआछूत की बात की गई है, अस्पृश्यता के अंत की बात की गई है। तो इन तमाम बातों के बारे में समता या समानता के अधिकार की बात की गई है। नेक्स्ट है एफ फॉर फ्रीडम, जिसे हम बोलते हैं स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि आर्टिकल 19 और 22, 19 से 22 के अंतर्गत देखने को मिलता है, जिसमें वाक स्वतंत्रता में देखने को मिलती है, भाषण देने की स्वतंत्रता में देखने को मिलती है, संघ बनाने की स्वतंत्रता मिलती है, स्पीच, लोकतांत्रिक व्यवस्था में स्पीच देने की स्वतंत्रता मिलती है, जो आपका जो आपका शिक्षा का अधिकार है वह भी इसके अंतर्गत देखने को मिलता है। तो फ्रीडम के अंतर्गत स्वतंत्रता के अधिकार जो कि अनुच्छेद 19 से लेकर 22 के अंतर्गत बात की गई है। इसके बाद आता है एक्सप्लॉयटेशन, जिसे हम बोलते हैं ई, ई फॉर एक्सप्लॉयटेशन, जिसे हम बोलते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार। अनुच्छेद 23 से लेकर 24 के बीच में, अनुच्छेद 23 और 24 में शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात यहाँ पर की गई है। रिलीजन यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की बात की गई है, जो कि 25 से लेकर 28 के बीच में, जिसमें संस्कृति विद्यालयों की बात करें, मदरसे की विद्या बात करें, क्रिश्चियन लोगों के जो चर्च वगैरह होती हैं उनकी बात करें, तो उनकी धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में बात की गई है। मंदिर मस्जिद की बात की गई है कि सभी लोगों को धर्म की स्वतंत्रता यहाँ पर देखने को मिलेगी और कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है। तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी आपको देखने को मिलता है, जो कि अनुच्छेद 25 से लेकर 28 के बीच में इसकी बात की गई है। इसके बाद है एजुकेशनल, जिसे बोलते हैं संस्कृति और शिक्षा का संबंधी अधिकार। अनुच्छेद 29 30 में, 29 और 30 में क्या है, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार के बारे में बात की गई है और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के बारे में संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात की गई है आर्टिकल 32 में। इसमें क्या है, जो सुप्रीम कोर्ट है आ, पाँच प्रकार की रिट जारी कर सकता है, जिसे हम बंदई प्रत्यक्षीकरण बोले हैं, परमादेश बोले हैं, इस तरीके से हैबियस कॉर्पस, मैंडमस, सैल्टेरी, कोवरेंटो, इनकी बात करते हैं। तो ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात भी आर्टिकल 32 के अंतर्गत की जाती है। तो कुल मिलाकर अगर प्रकार बात करें तो कुल मिलाकर छह प्रकार के अधिकारों की बात की जाती है, जिसमें equality, freedom, exploitation, religion, educational और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ की बात की जाती है, जो कि आर्टिकल 12 से लेकर 35 के बीच में कुल मिलाकर ये बात आती है। क्लियर? तो यहाँ से प्रश्न जरूर बनता है। अब एक एक करके इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला आता है समानता का अधिकार, जिसे अनुच्छेद 14 से लेकर 18 के बीच में बात की गई है। सबसे पहले देखते हैं अनुच्छेद 14 को। इसमें बोला है विधि के समक्ष समानता, यानी कि इसका अर्थ है कि कानून के सामने जब एक आ, कानून के सामने सब एक समान है तथा राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा। तो कहने का मतलब है चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, फारसी हो, कोई भी हो, सभी के लिए एक ही प्रकार का कानून बनाया जाएगा और राज्य भी क्या करेगा, समान कानून बनाएगा और समान प्रकार से सभी पर लागू करेगा। ये आर्टिकल 14 के अंतर्गत विशेष तौर पर इस बात की चर्चा की गई है। नेक्स्ट है आर्टिकल 15, इसमें धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, जिसमें आर आर सी ई पी के थ्रू आप याद कर सकते हो। रिलीजन, सेक्स हुआ, जेंडर हुआ, इसमें बर्थ ऑफ प्लेस हुआ, और इनकी बात की गई है। तो इसमें क्या है, किसी प्रकार का कोई भेदभाव किसी के साथ नहीं किया जाएगा। तो राज्य के द्वारा धर्म, जाति, लिंग, नस्ल या जन्म स्थान के आधार पर नागरिकों के प्रति जीवन के किसी भी क्षेत्र में भेदभाव नहीं किया जा सकता है। यह आर्टिकल 15 के अंतर्गत इसकी बात की गई है। इसके बाद आता है आर्टिकल 16, जिसे हम बोलते हैं लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, यानी कि लोक नियोजन यानी कि सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट नौकरी हो, किसी भी प्रकार की नौकरी की बात हो, अवसर की समानता की बात हो, तो वहाँ पर किसी भी प्रकार का नागरिकों के साथ किसी भी प्रकार के उनके अवसरों के साथ, उनके अवसरों की समानता के साथ किसी भी प्रकार का कोई भेद नहीं किया जाएगा। इसमें आरक्षण को छोड़ दिया जाए तो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन किया जा सकता है। तो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है।
नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 70 जिसे बोलते हैं अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत का अंत यहाँ पर किया जाएगा। ये बेसिकली अगर बात की जाए तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने महात्मा गांधी से प्रेरित होकर इस आर्टिकल को स्पेशली तौर पर यहाँ पर डाला है। अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत का अंत। महात्मा गांधी का कहना था कि जब तक आ, उनका दो बातें मोस्ट इम्पोर्टेंट है। पहली है कि जो गाँव है उनमें पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए और दूसरा है कि छुआछूत का इस देश में अंत होना चाहिए। जब तक छुआछूत अस्पृश्यता का अंत नहीं होगा तब तक देश आगे नहीं बढ़ सकता। तो महात्मा गांधी से प्रेरित होकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस आर्टिकल को, आर्टिकल 17 को छुआछूत के अंत या अस्पृश्यता के अंत की बात की है। इसमें इसके अंतर्गत अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी को एक दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। आप किसी भी धर्म, जाति या रंग के आधार पर उसे छुआछूत या भेदभाव नहीं कर सकते। नेक्स्ट है आर्टिकल 18 जिसे बोलते हैं उपाधियों के अंत की बात। तो जब प्रारूप समिति में जो सात सदस्य थे वहाँ पर जब डिस्कशन चल रहा था कि उपाधियों के अंत किया जाए तो वहाँ पर राजकुमारी अमृत कौर थी। तो राजकुमारी अमृत कौर से कहा गया कि उपाधियों का अंत करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले राजकुमारी अमृत कौर जो सदस्य थी उन्होंने बोला था उपाधियों का अंत करना चाहिए और आज से आप मुझे अमृत कौर के नाम से जानेंगे, राजकुमारी मेरे सब के सामने से हट जाएगा। तो ये डिस्कशन भी वहाँ पर संविधान सभा में देखने को मिला था। और अनुच्छेद 18 में उपाधियों के अंत की बात की गई है। इसके अंतर्गत उपाधियों को समाप्त कर दिया गया। अब भारत का कोई भी नागरिक अपने नाम के पहले किसी भी उपाधि को नहीं लगा लगा सकेगा। अब आप बोलोगे कि जैसे उपाधियों की बात की जाए, जैसे महाराज हुआ, सुल्तान हुआ, बादशाह हुआ, राय बहादुर हुआ, इस प्रकार की उपाधियों को संपूर्णतया ही समाप्त कर दिया गया। अब इसमें अपवाद भी रखा गया। एजुकेशनल और आर्मी के जो रैंक थे उनको इसमें अपवाद रखा गया, जैसे professor Pyarelal, brigadier Bhanu Pratap Singh, doctor Hathi. तो ये क्या है, आप यहाँ पर डॉक्टर लगा सकते हो, प्रोफेसर लगा सकते हो, यानी कि एजुकेशनल और जो आर्मी की रैंक है उनको यहाँ पर अपवाद के तौर पर रखा गया, उनको इससे अलग रखा गया। राष्ट्रीय पुरस्कार जैसे भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण आदि लिए जा सकते हैं, पर इन्हें भी आप उपाधि के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते हैं। चाहे भारत रत्न की बात करें, ऐसे नहीं बोलेंगे जैसे सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न मिल चुका है तो ऐसे नहीं बोलेंगे कि सच भारत रत्न सचिन तेंदुलकर, ऐसे नहीं बोल सकते। तो इनको भी क्या है, एक तरीके से समाप्त किया गया है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं समानता के अधिकार की, तो इसमें अनु देखिए एक दृष्टिकोण कर लेते हैं तो अनुच्छेद चौदह में बात की गई है विधि के समक्ष समानता के अधिकार की। नेक्स्ट है अनुच्छेद पंद्रह, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग के आधार पर भेदभाव का विरोध इसमें किया गया है। अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता की बात की गई है, यानी कि 16 में बताया गया है किसी भी प्रकार के सरकारी नियोजन, सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट नौकरी हो, तो उसमें अवसर की समानता सभी के लिए सेम रहेगी। नेक्स्ट है आर्टिकल 17 अस्पृश्यता का अंत, जिसे हम छुआछूत के अंत की बात करते हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल 18 जिसे हम उपाधियों के अंत की बात करते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट है अपना स्वतंत्रता का अधिकार, जिसे हम अनुच्छेद 19 से लेकर 22 के बीच में डिस्कस करते हैं। तो अनुच्छेद 19 को देखते हैं। अनुच्छेद 19 के अंतर्गत वर्तमान समय में हमें कुल छह स्वतंत्रताओं का अधिकार है, पर मूल संविधान में कितने स्वतंत्रता कि, कितने तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख था? सात तरह की। अब देखते हैं कौन कौन सी। आर्टिकल 19 में बात की गई है तो 19 ए में बोला है बोलने की स्वतंत्रता है, वाकपटुता की स्वतंत्रता है, स्पीच देने की आप यहाँ स्वतंत्रता है। तो 19 बी में बोला है सभा करने की स्वतंत्रता होगी, 19 सी में संगठन बनाने की स्वतंत्रता होगी, 19 डी में देश में कहीं भी आवागमन की स्वतंत्रता होगी, 19 ई में किसी भी क्षेत्र में निवास करने और बसने की स्वतंत्रता होगी, 19 एफ संपत्ति का अधिकार, अब इसको हटा दिया गया है, माफ़ कीजिएगा मैंने 21 ए बता दिया था वो गलत था, 19 एफ था, इसको 300 ए में पहुंचा दिया। और 19 जी व्यापार करने की स्वतंत्रता यहाँ पर डिस्कस की गई है। तो बोलने की स्वतंत्रता हो, सहभाग करने की स्वतंत्रता हो, संगठन बनाने की हो, देश में कहीं भी आवागमन करना हो, किसी भी क्षेत्र में निवास या बसने की स्वतंत्रता हो, व्यापार करने की स्वतंत्रता हो, तो ये स्वतंत्रता मिलती है। इसके बाद बात करते हैं स्वतंत्रता के अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर 22 के बारे में। अनुच्छेद 20 में बात की है दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण आपको मतलब आ, कोई अपराध हुआ ही नहीं है या हो गया है तो उसके संबंध में आपको संरक्षण कैसे मिलेगा। तो इसके अंतर्गत तीन प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन किया गया है। पहला है एक अपराध की एक सजा होगी, एक अपराध की एक सजा। दूसरा है अपराध करते समय जो कानून बना है उसी के तहत सजा, अपराध करते समय जो कानून बना है उसी के तहत सजा होगी। तीसरा है खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, यानी कि आप खुद के खिलाफ ही गवाही नहीं दिलवा सकते। नेक्स्ट है आर्टिकल 21 प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। क्या है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता? इसके अंतर्गत सभी व्यक्तियों को कानूनी सीमा के अंतर्गत जीवन जीने का अधिकार है। किसी भी व्यक्ति को से जीवन जीने का अधिकार नहीं छीना जा सकता। आर्टिकल 21 में शिक्षा के अधिकार की बात की गई है। छियासीवां संवैधानिक संशोधन 2002 के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के आयु के समस्त बच्चों के लिए शिक्षा निःशुल्क एवं अनिवार्य रूप से प्रावधान जोड़ा गया, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन दी जाएगी 6 से 14 वर्ष के बच्चों को। अगर यहाँ पर बात की जाए विकलांग या सॉरी दिव्यांग बच्चों की बात की जाए तो उनके लिए 18 वर्ष की उम्र सीमा यहाँ पर अब कर दी गई है। नेक्स्ट है गिरफ्तारी से संरक्षण। तो गिरफ्तारी से संरक्षण क्या है? अपराध के बाद और अपराध से पहले दंडात्मक निरोध होगा और या निवारक निरोध होगा। तो अपराध के बाद क्या होगा? हिरासत में लेने के कारण बताना होगा कि बताना होगा कि क्यों हिरासत में लिया। दूसरा, 24 घंटे के अंदर दंडाधिकारी के समक्ष पेश करना होगा, यानी कि आपको कोर्ट में ले जाना पड़ेगा। अपनी पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार भी आपको दिया जाएगा। तो अपराध के बाद आपको यहाँ पर ये रियायतें मिल सकती हैं। अपराध के पहले निवारक निरोध। निवारक निरोध कानून के अंतर कानून के अंतर्गत किसी व्यक्ति को अपराध करने के पहले भी गिरफ्तार किया जा सकता है, यानी कि वारंट दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे व्यक्ति को बिना दंडाधिकारी के समक्ष पेश किए तीन महीने तक की जेल में रखा जा सकता है।
इसके बाद बात करते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार की। शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23, 24 में, अनुच्छेद 23 और 24 में। अनुच्छेद 23 मानव के दुर् दुर्व्यापार और बंधुआ मजदूरी पर प्रतिबंध। इसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति की खरीद बिक्री नहीं की जा सकती और ना ही उसे ज़बरदस्ती मजदूरी करवाई जा सकती है। इसका उल्लंघन करना एक दंडनीय अपराध है। अनुच्छेद 24 की बात करें तो इसमें माल बाल नियोजन पर प्रतिबंध लगाया गया है, यानी कि 14 वर्ष से कम आयु वाले बच्चे कारखानों, खदानों या अन्य जोखिम भरे कार्यों भरे काम पर नियुक्त नहीं किए जा सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा था। तो Fundamental Rights में आज हमने आर्टिकल 12 से लेके 12 से 24 तक पढ़ा। कल हम 25 से लेके आर्टिकल 35 तक पढ़ेंगे, नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, क्योंकि सेशन भी बड़ा हो जाएगा। इतने में आप धीरे धीरे क्लासेस को लेते रहेंगे तो आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। बाकी चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you for watching this video.